Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10th SST सामाजिक विज्ञान Social Science की वर्कशीट नंबर 37 यानी कि 37 को। आज की वर्कशीट बेहद आसान है, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट है हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इस चैप्टर में से 1 मार्क्स का मैप का क्वेश्चन है, इसके साथ साथ 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन भी कंफर्म होता है। कभी-कभी वो 3 मार्क्स है वो 5 मार्क्स में भी कन्वर्ट हो जाते हैं। तो आज जो हम चैप्टर शुरू करने वाले हैं वो है भूगोल का 7 चैप्टर, भारतीय यानी कि राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं किन्हें कहा जाता है? परिवहन के साधन, संचार, पर्यटन तथा व्यापार। इनको किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा कहा जाता है, क्योंकि अर्थव्यवस्था यानी आर्थिक विकास वो इन चारों चीजों के ऊपर टिका होता है। तो आज हम शुरुआत करने वाले हैं सड़क परिवहन के साथ, उसके बाद आसान से कुछ क्वेश्चन दिए गए जिनको हम हल करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं हम। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट संख्या 37 यानी कि 37 है। हमारा सब्जेक्ट है SST सामाजिक विज्ञान, जिसमें हम भूगोल शुरू करने वाले हैं और दिनांक है हमारी आज की 29 September 2020। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं शुरू करें हम सड़क परिवहन के साथ। भारत विश्व के सर्वाधिक सड़क जाल वाले देशों में से एक है और यह सड़क जाल लगभग 56 लाख किलोमीटर है, यानी कि घनी सड़कों का घना जो जाल है वो हमारे देश में बिछा हुआ है। इसके दो कारण हैं। एक कारण तो ये है कि घनी जनसंख्या है, इसके कारण आवश्यकता अधिक है। दूसरा ये कि देश का आकार भी काफ़ी बड़ा है। भारत विश्व का 7वां सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल के आधार पर। रेल परिवहन की तुलना में सड़क परिवहन है उसको ज़्यादा बेहतर या ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन रहा है जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में अक्सर पूछा जाता है। तो इसके क्या कारण है? इसके कारण ये कि एक तो रेल परिवहन की अपेक्षा जब सड़कों का निर्माण किया जाता है तो उसकी लागत बहुत कम रहती है। रेल परिवहन में पहले सर्वे किया जाता है, उसके बाद पटरियां जो बिछाई जाती है और उसमें भी लगातार देखभाल की आवश्यकता होती है। जबकि सड़क परिवहन है उसमें लागत जो निर्माण सामग्री वो आसानी से उपलब्ध हमारे देश में और लागत कम रहती है। दूसरा कारण यह है कि जो रेल परिवहन की तुलना में सड़क परिवहन है उसको हम ऊबड़ खाबड़ इलाके हैं या जो दुर्गम इलाके हैं वहां पर भी सड़क बनाई जा सकती है, रेल परिवहन संभव नहीं है। जैसे पर्वतीय इलाके हैं तो वहां पर तो पहाड़ों को काट करके कहीं से भी रास्ता निकाला जा सकता है सड़क परिवहन के लिए, लेकिन रेल परिवहन के लिए ऐसा संभव नहीं है। तो इसलिए भी सड़क परिवहन को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। तीसरा कारण यह है कि अधिक ढाल प्रवणता या पहाड़ी क्षेत्रों में सड़कें निर्मित की जा सकती है। तो ये वही आ गए ऊबड़ खाबड़ इलाके, एक ही सेम ही पॉइंट है ये, यानी कि जहाँ पे ढाल ऊपर नीचे जाना हो तो वहाँ पे रेल परिवहन पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है। लेकिन सड़क परिवहन में अगर ढाल अधिक भी है तो भी उसको बनाया जा सकता है।
जो चौथा हमारा पॉइंट है वो ये है कि अपेक्षाकृत कम व्यक्तियों, कम दूरी और कम वस्तुओं के लिए सड़क परिवहन सबसे मितव्ययी, कम खर्चीली और सबसे महत्वपूर्ण है। जैसे मान लीजिए कि आपको घर से, घर वाले आपको भेज रहे हैं आधा किलोमीटर दूर जो चमन लाल की दुकान है, वहाँ से आपको कोई सामान लेके आना है। तो ऐसा तो नहीं है कि आप चाहे अंबानी क्यों ना हो, आप ट्रेन लेके जाओगे या फिर एरोप्लेन लेके जाओगे, क्या लेके जा सकते हो? आपने स्कूटी का कान पकड़ना और चले गए। यानी थोड़ी दूरी के लिए, कम दूरी के लिए, कम व्यक्तियों के लिए, एक व्यक्ति को जाना है, चाहे यहाँ से 20 किलोमीटर दूर जाना है, आपको कश्मीरी गेट जाना है, द्वारका जाना है, कहीं पर भी जाना है, बाइक बेटर रहता है, गाड़ी बेटर रहती है। अगर हम रेल परिवहन की बात करें तो उसका खर्चा उतना ही होगा जितना कि हज़ार व्यक्ति जाएं, चाहे एक व्यक्ति जाए। तो कम व्यक्तियों के लिए या कम दूरी के लिए, कम सामान के लिए, आपको थोड़ी दूरी से दो किलोमीटर से दस किलोमीटर से अगर आपको पाँच किलो दस किलो कोई सामान लेके आना है या थोड़ा और अधिक सामान लेके आना है तो भी सड़क परिवहन है वो ज़्यादा बेहतर है। तो चौथी विशेषता यह कि कम व्यक्ति हो, कम दूरी हो या कम वस्तु हो तो उसमें भी सड़क परिवहन रेल परिवहन से ज़्यादा बेहतर है। इसके साथ साथ ये डोर टू डोर सर्विस देता है, दवार से दवार सेवाएं देता है। अब आप देखिए कि रेल है या हम वायु परिवहन की बात करें या जल परिवहन की बात करें, क्या आपके घर में हवाई अड्डा बन सकता है? नहीं। रेलवे स्टेशन नहीं। क्या पोर्ट बन सकता है? नहीं बन सकता। लेकिन गाड़ी ज़रूर आ सकती है आपके घर में। आपके घर में ऑलरेडी होगा, एक न एक हो सकता है, दो होगा, कई सारे व्हीकल होंगे। तो आपके घर में सेवाएं जो डोर टू डोर यानी कि द्वार से द्वार सेवाएं हैं वो केवल सड़क परिवहन दे सकता है, बाकी साधन नहीं दे सकते। इसलिए भी सड़क परिवहन महत्वपूर्ण है। अब द्वार से द्वार सेवाएं देने से और लाभ क्या होता है कि इससे हमारे सामान चढ़ाने और उतारने की लागत कम हो जाती है। मान लीजिए कि हम रेल परिवहन के द्वारा परिवहन करना हो तो एक बार उसको लोड किया घर से, फिर अनलोड किया रेलवे स्टेशन पे, फिर लोड किया रेलवे में, फिर अनलोड किया नेक्स्ट रेलवे स्टेशन पे, फिर उसको लोड किया और फिर घर पहुंचा जहां पे पहुंचाना है। लेकिन सड़क परिवहन में आपने लोड किया घर से और जहां पे पहुंचाना वहीं पे अनलोड किया जा सकता है। ओके, तो सड़क परिवहन ही ऐसा साधन है जो डोर टू डोर यानी कि द्वार से द्वार सेवाएं देता है। इसके साथ साथ सड़क परिवहन है वो अन्य परिवहन के साधनों के लिए एक कड़ी का काम करता है। अब कड़ी का काम कैसे करता है? जैसे रेलवे स्टेशन है, ओके, जैसे हवाई अड्डे हैं, एयरपोर्ट हैं, या पोर्ट यानी बंदरगाह है, हर जगह नहीं हो सकती, लेकिन वहां पर पहुंचना तो है ना। अगर वहां पर पहुंचना है तो कौन पहुंचाएगा? वो पहुंचाएगा सड़क परिवहन। तो इस सड़क परिवहन परिवहन के अन्य साधन हैं उनके बीच में एक चेन या कड़ी का काम करते हैं। जैसे सड़कें, रेलवे स्टेशन, वायु परिवहन और समुद्री पत्तनों को देश के अन्य भागों से जोड़ते हैं। तो ये थे रेलवे की तुलना में सड़क परिवहन अधिक महत्वपूर्ण क्यों है, या फिर सड़क परिवहन का लाभ क्या है, या सड़क परिवहन की विशेषताएं क्या है। यहाँ पे एक मैप भी दिया गया है। मैप जो है वो विजिबल नहीं है, आपके एनसीईआरटी की बुक में ये क्लियरली दिया गया है। यहाँ पर राष्ट्रीय राजमार्ग दिखाए गए हैं। ओके, राष्ट्रीय राजमार्ग कौन से होते हैं? नेशनल हाईवे जिनको बोलते हैं, जो देश के महत्वपूर्ण शहरों को आपस में जोड़ते हैं। किसको जोड़ते हैं? जो देश के सबसे महत्वपूर्ण शहर है। उनमें से अगर हम बात करें सड़क परिवहन की, तो हमारे यहाँ पे छह प्रकार की सड़कें होती है। पहली है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, जिसको हम बोलते हैं सवर्ण चतुर्भुज सुपर हाईवे। ये कहाँ से जा रहा है? जैसे दिल्ली से ये मुंबई को जोड़ रहा है, मुंबई से ये चेन्नई को जोड़ रहा है, चेन्नई से कोलकाता और कोलकाता से दिल्ली, इसलिए इसको चतुर्भुज बोलते हैं। चार शहरों, चार महानगरों को जोड़ने वाला है। तो सबसे महत्वपूर्ण ये। इसके साथ साथ एक नॉर्थ साउथ कॉरिडोर भी है, उत्तर से दक्षिण गलियारा बनाया गया है जो श्रीनगर से कन्याकुमारी जाता है। इसी तरीके से एक और गलियारा बनाया गया जो पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम की तरफ, ये असम में सिलचर है, सिलचर से शुरू होकर के पोरबंदर गुजरात तक जाता है। तो ये आते हैं सुपर हाईवे में। ओके, उसके बाद दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण हाईवे आते हैं हमारे यहाँ सड़कें आती है, वो है राष्ट्रीय राजमार्ग, जो इस मैप में दिए गए हैं। यानी देश के सबसे महत्वपूर्ण जो शहर हैं, विशेष तौर पर राज्य की राजधानी है, उसको देश के अन्य भागों से जोड़ते हैं। ओके, उसके बाद तीसरे स्थान पे आते हैं राज्य सड़कें, जो देश, जो राज्य की राजधानी है उसको जिलों से जोड़ते हैं। तीन हो गए। उसके बाद जिला सड़कें होती है, जो जिले को जिले के अन्य महत्वपूर्ण जो तहसीलें होती है उनसे जोड़ते हैं। पांचवी जो सड़क होती है, पांचवी जो प्रकार की सड़कें होती है, वो सड़क होती है ग्रामीण सड़कें, जो गांव को, एक गांव को दूसरे गांव से जोड़ते हैं। और छठी होती हैं सीमावर्ती सड़कें, जो बॉर्डर पे होती है। तो ये सड़कों के बारे में हम अगली वर्कशीट में डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैप वर्क को थोड़ा ध्यान से देखना ताकि आपको कुछ और दिखाई दे, थोड़ा सा आपको समझने में और ज़्यादा आसानी रहेगी अगली वर्कशीट। आइए अब हम प्रश्नोत्तर की बात करते हैं। इस वर्कशीट में हमें कुल चार क्वेश्चन दिए गए हैं, बेहद आसान है चारों क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, सड़क परिवहन की किन्हीं तीन विशेषताओं को बताइए। कोई तीन विशेषताएं आप बता सकते हो। पहली है, सड़क परिवहन कम दूरी के लिए सबसे अच्छा परिवहन का साधन है। दूसरा, कम व्यक्तियों तथा कम सामान के लिए भी सड़क परिवहन सबसे बेहतर है। तीसरा, सड़क परिवहन द्वार से द्वार यानी कि डोर से डोर सर्विस है वो प्रोवाइड करते हैं, द्वार से द्वार सेवाएं प्रदान करता है। चौथा अगर लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि सड़कों के निर्माण की लागत है वो कम रहती है। उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है वो दिया गया है कि क्या आप उन राजमार्गों का नाम बता सकते हैं जिनसे होकर के आपने यात्रा की है। अब मुझे तो नहीं पता आपने कौन से राजमार्गों से होकर के यात्रा की है, लेकिन मैंने तीन राजमार्गों के नाम लिखे हैं जो दिल्ली से होकर के गुजरते हैं। ओके, तो तीन के नाम दिए तो उनसे कभी ना कभी ज़रूर यात्रा की होगी और इससे ज़्यादा भी जो राजमार्ग है, हाईवे है, उन पर यात्रा की होगी। तो पहला है एन एच वन, एन एच वन है वो दिल्ली से अमृतसर जाता है, एन एच टू दिल्ली से कोलकाता जाता है और एन एच नाइन जो है वो दिल्ली से, जो बाहर से रिंग रोड जिसको बोलते हैं ना, वही है। एन एच नाइन है वो दिल्ली से होकर के रोहतक, हिसार, सिरसा होते हुए बठिंडा जाता है। उसके बाद तीसरा जो क्वेश्चन दिया गया है वो क्वेश्चन दिया गया है कि किन चार महानगरों को स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के द्वारा जोड़ा गया है। तो चार शहरों के नाम बताने जो स्वर्णिम यानी कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल इंग्लिश में बोलते हैं, वो महामार्ग उसको जोड़ता है, सुपर हाईवे। तो ये है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। इन चारों शहरों को जोड़ा गया है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के द्वारा। उसके बाद चौथा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन को थोड़ा समझिए कि बेहतर सड़क परिवहन की व्यवस्था किस प्रकार हमारी ज़िंदगी में गुणात्मक बदलाव लाता है। हमें उदाहरण देकर के बताना है। तो यहाँ पर एक तरीके से ये बताना है कि सड़क परिवहन का महत्व क्या है। तो वो भी यही है क्योंकि सड़क परिवहन का महत्व उससे भी क्लियर होगा कि कैसे हमारे जीवन में परिवर्तन आते हैं, सकारात्मक परिवर्तन आते हैं। तो यहाँ पे पहला दिया गया कि बेहतर सड़क परिवहन से कृषि का विकास होता है, जो हमारे देश का आधार है। क्योंकि कृषि का विकास होगा तो हमारा भी विकास होगा ना, क्योंकि देश की आधे से ज़्यादा जनसंख्या तो कृषि में लगी हुई है। दूसरा है, बेहतर सड़क परिवहन से हमारी शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं तक पहुंच आसान होती है, आसानी से हमें फ़ायदा मिल पाता है बेहतर सड़क परिवहन से। तीसरा है, सड़क परिवहन से हम आसानी से देश के किसी भी भाग से जुड़ पाते हैं, चाहे वो कितना ही दूर का इलाका हो, गांव का इलाका हो। चौथा जो महत्व है जिससे हमारा जीवन प्रभावित होता है वो ये कि बेहतर सड़क परिवहन से उद्योगों, व्यापार का विकास होता है, जिससे देश का आर्थिक विकास भी तेजी से होता है। अब देश का आर्थिक विकास होगा तो हमारा भी होगा। पांचवा, बेहतर सड़क परिवहन के कारण ही हमें बेहतर सुविधाएं और सेवाएं मिल पाती है। तो ये था कि कैसे सड़क परिवहन है वो हमारे लिए लाभदायक है। तो ये आज की आसान सी वर्कशीट थी। उम्मीद करता हूँ आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी, आप मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे। आपके एक छोटे से कमेंट का वेट रहता है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा अच्छा फील होता है जब आप कमेंट करके मुझे बताते हो। तो कोशिश कीजिएगा एक छोटा सा कमेंट कर पाओ, मुझे बता पाओ, और कोई डाउट है तो वो डाउट भी आप पूछ सकते हो, और एक क्वेश्चन भी आपके लिए जो आप बता सकते हो। आपको बताना है कि हमारे देश का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है, कौन से दो जगहों को जोड़ता है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.